हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले मैं आपको हेडलाइन दिखा दूं। रीट पेपर जिसको मिला उसी ने बेचा। 40 लाख से लेकर 3 लाख रुपए तक में बिका और 20 दिनों में 20 गिरफ्तारियां कर दी गई है, फिर भी अभी तक जो मास्टरमाइंड है उसे पकड़ा नहीं जा सका है। इसी के ऊपर यह वीडियो डेडिकेटेड रहने वाली है। सारी चीज़ों को आपके सामने रखूंगा और आपसे एक सवाल पूछा जाएगा, क्या रीट को एग्ज़ाम को कैंसिल किया जाए या नहीं किया जाए? आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आगे बढ़ें, उससे पहले एक बात मैं बता दूं, अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो please do subscribe this channel and press the bell icon for the latest update. आप हमारे साथ टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हो, जिसका लिंक आपको नीचे कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए, रीट का रावण कौन, और यहाँ पे जो आपको ये रावण के सर दिख रहे हैं ना, ये वही लोग हैं जिन्होंने पेपर को आउट करने में प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से भाग लिया था। ये सारे लोग हैं, लेकिन दुर्भाग्य है कि पुलिस अभी तक मास्टरमाइंड को नहीं पकड़ पाई है। मास्टरमाइंड को भी पकड़े पुलिस, और पुलिस ने लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस को भी धन्यवाद है कि ऐसे चीज़ों में जो है तत्परता दिखाए और छात्र के जीवन से जो लोग खेलना चाहते हैं उन्हें सलाखों के पीछे, बार्स के पीछे ज़रूर लेके जाएं आप। तो देखिए यहाँ पे न्यूज़ छपी है और मैं आपको डिटेल्स में सारी चीज़ों को कवर करके दिखाता हूँ। रीट 2021 परीक्षा जो लीक हुई थी उसका असली मास्टरमाइंड अभी तक सामने नहीं आ सका है। एसओजी की जांच में रोज़ नए नए खुलासे हो रहे हैं और 20 दिनों में अलग अलग इसमें पुलिस वाले भी गिरफ्तार हुए हैं और 20 लोगों को बेनकाब किया गया है। और एक बात मैं बताऊं, ये पेपर ना 40 लाख रुपए से बिकना शुरू हुआ और अंत में जाकर ये 3-4 लाख रुपए तक बिका है। अब देखिए, अभी जो इनिशियल स्टेज में जांच चली है उसके अकॉर्डिंग अभी तक ये बातें क्लियर हुई है कि 20-30 लोगों तक पेपर को बेचा गया है, लेकिन हो सकता है कि ये रैकेट और बड़ा हो और लोग इसमें इन्वॉल्व हो, जिससे जो चीज़ें हैं ना सब कुछ बिल्कुल मैस हो जाती है, गड़बड़ हो जाती है और चीज़ें ख़राब हो जाएगी। तो देखिए, रोज़ नए नए खुलासे हो रहे हैं। व्हाट्सएप एक्चुअली सरकार ने पूरे दिन इंटरनेट बंद कर रखा था, उसके बावजूद इतनी जो है गड़बड़ियाँ सामने आई है। तो खैर आप समझ सकते हो कि क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे हुई। 26 सितंबर को एग्ज़ाम हुआ था रीट का, और यहाँ पे देखिए ये भजन लाल है जो फरार है, और इस पूरे गेम का मास्टरमाइंड यही है, मुखिया यही है, और पुलिस इसे जल्द से जल्द गिरफ्तार करे। देखिए मैं आगे बढ़ूँ उससे पहले, और यहाँ से देख सकते हो आप बतीलाल की फ़ोटो, पृथ्वीराज की फ़ोटो, ये लोग सारे लोगों ने क्या-क्या किया है, सारे कांड को आप देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक दे दूंगा ताकि आप दैनिक भास्कर जो अखबार है, बेहतरीन अखबार है, पढ़िए आप इसे।
संजय मीना ये भी इसमें शामिल था, दिलखुश मीना ये भी इसमें शामिल था, और भी लोग हैं, कांस्टेबल देवेंद्र गुर्जर और हेड कांस्टेबल जो है यदुवीर गुर्जर, वो भी यहाँ पे शामिल रह चुके हैं। और भी लोग हैं जैसे रवि और शिवा चाकेरी, देखिए ये लोग भी शामिल थे। और भी रवि जीनापुर, रवि रवि पागड़ी, ये सब सारे लोग थे। इसमें सारे लोगों ने मिली भगत की और पेपर को लीक कराया था। देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों से एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ, क्या रीट के पेपर को कैंसिल करके फिर से एक बार फ्रेश एग्ज़ाम लिया जाए? क्योंकि बहुत सारे लोग ठगे महसूस कर रहे हैं। अब एक और बात आती है ना कि किन्हीं का पेपर बहुत अच्छा गया, वो ईमानदार लोग हैं, उन्होंने साल दो साल से खूब मेहनत किया, खूब जी तोड़ मेहनत करके पढ़ाई करी है, और अगर उनका पेपर कैंसिल होता है तो उनके साथ भी गलत होगा। तो देखिए अब एक्चुअली क्या है ना कि ऐसे मुद्दे पे सरकार के पाले में गेंद है, सरकार जो चाहेगी वही होगा। तो देखिए अगर सरकार इस पेपर को कॉल ऑफ करती है तो मेरा सलाह रहेगा जो एक दो साल से पढ़ रहे हैं ना उन्हें ज़्यादा तकलीफ़ तो नहीं होगी, जो नए बंदे हैं जो कम पढ़ाई करे हैं उन्हें दिक्कत होगी, जो पहले से पढ़ रहे हैं उन्हें फिर से एक बार रिवीजन करना होगा। तो अगर फिर से पेपर होता है तो आपको जो है अपने आप को तैयार रखना है, अगर पेपर नहीं होता है तो फिर जो लोगों ने गलतियां की है, पेपर को लीक कराया है, उन्हें जो है सलाखों के पीछे ले जाना पड़ेगा। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। कोई भी अपडेट आता है आपको बताया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें। Thank you so much for watching this video. Have a great day.